क्या? आप जाति में जो बांट रहे हैं, ये चिराग पासवान जी आए जातिवाद करके चले गए, वो क्या जताना चाह रहे हैं? यहाँ कोई जातिवाद नहीं है, यहाँ कोई कुछ भी नहीं है। एक लड़की का मामला है, कल होके उसको छेड़ा है, परसों होके किसी और को छेड़ेगा, तो ये मन बढ़ाने वाली बात है।
ठेठ में एक कहावत है, चोरी भी और सीना जोरी भी। ये कहावत सुल्तानगंज थाना क्षेत्र में उस समय देखने को मिली जब दलित छात्रावास के छात्रों के द्वारा एक बच्ची के साथ छेड़खानी की घटना हुई और ये तमाम मामला इतना तुल पकड़ लिया कि गोलीबारी की भी घटना हुई। पूरे घटनाक्रम की बात कर ली जाए तो जिस प्रकार से बच्ची बगल के दुकान में कुछ सामान खरीदने गई थी और 4 से 5 की संख्या में जो हॉस्टल के जो छात्र थे उन्होंने छेड़खानी की घटना को अंजाम दिया और उसके बाद जो बच्ची थे उनके परिजन थे उसके बाद बीच बचाव किया गया और फायरिंग की घटना की बातें सामने आई और इस पूरे मामले को लेकर FIR भी दर्ज किया गया। हमारे साथ प्रिया राज हैं। प्रिया राज किसी पहचान की मोहताज नहीं। किसी तरह की घटना अगर bihar में घटती है तो बेबाक तरीके से अपने बात को रखती भी हैं, खुद एक लड़की भी हैं और पीड़िता के घर मिलने भी पहुंची है। जिस प्रकार से परिजनों ने सीधे तौर पे आरोप लगाया है कि बच्ची के साथ छेड़खानी की घटना हुई थी, वहीं हॉस्टल के जो नेता हैं अमर आजाद, दलितों के नेता हैं, उन्होंने इस पूरे आरोप को बेबुनियाद बताया। हमारे साथ प्रिया हैं, बात करेंगे। प्रिया जी, जो पूरी घटना घटी है 2 से 3 दिन के पहले कि बच्ची के साथ छेड़खानी की घटना हुई है, उसके बाद उसके भाई ने जब बीच बचाव किया तो हॉस्टल के छात्र हॉस्टल में ले जाने लगे, मारपीट हुई, पिता ने जाके हवाई फायरिंग किया, कई छात्र घायल हुए, इधर से भी घायल हुए, FIR दर्ज किया गया। जो बच्ची है उसके घर पे आप मिलने आई, क्या कुछ पूरा मामला निकल के आया? और आपको नहीं लगता है कि जब इस तरह से बेटियों के साथ घटनाएं होंगी, जो परिजनों का आरोप है, तो कहीं ना कहीं दुखद है, क्योंकि बेटियां बढ़ाने और पढ़ाने की बात नीतीश कुमार ही करते हैं और वही bihar की राजधानी patna, जहां से bihar के मुख्यमंत्री बैठते हैं, तमाम आला अधिकारी बैठते हैं, और उसी के नाक के नीचे इस तरह की बड़ी घटना होना।
नहीं, सही बात है, ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सिर्फ ढकोसला है और ये लोग आरोप नहीं लगा रहे हैं। आप जो बोले हैं कि इनके पेरेंट्स जो है, लड़की वाले के पेरेंट्स जो है वो आरोप लगा रहे हैं, वो आरोप नहीं लगा रहे, कहीं ना कहीं ये सही है। आपको उनके पीछे ला बैकग्राउंड
नहीं, परिजनों का कहना है, लेकिन वो लोग अपने आप को
वो अपना साबित करेंगे ना, अपना साबित करेंगे। अपना करतूत छुपाने के लिए तो लोग कुछ भी कर सकता है, तो लोग करतूत छुपा रहे हैं और पूरा bihar जान रहे हैं कि उन लोगों का करतूत क्या है। पिछला बैकग्राउंड आप उठा के देख लीजिए, उसी हॉस्टल में लड़की को लेके नचवाया गया, दारू शराब सिगरेट क्या नहीं हुआ, अब पूरा आप दलित समाज को बदनाम कर रहे हैं, ये कहीं से सही नहीं है।
अच्छा, पीड़ित परिजनों के गार्जियन से आप आके मिली, क्या कुछ उन्होंने बताया, क्या घटनाक्रम बताया, क्या हुआ था उस दिन?
क्यों नहीं मिलेंगे? देखिए, हम एक लड़की है, हम एक लड़की है, आपके भी पास में बहन होगी और आपके भी अंतर में अंतरात्मा आपके सामने में अगर आपकी बहन को कोई छेड़ेगा तो आप मुंह छुपा के भाग जाइएगा? हमको ये बताइए, आपकी बहन को कोई छेड़ेगा तो आप भाग जाइएगा क्या? आप कुछ कीजिएगा? एक भाई का काम क्या होता है? एक बहन को रक्षा करना। आपके सामने में आपकी बहन को कोई छेड़ रहा है और आप मुंह छुपा के भाग जाइएगा तो ऐसे भाई तो भाई मर जाए, इससे अच्छा है। आप सीधा कैसे बोल रहे हैं? आप एक लड़की को छेड़ रहा है, आप इससे पहले आप बोल रहे हैं कि लड़की आके बोले सामने में, लड़की आके सामने में बोल रही है, ये बड़ा चीज नहीं है। आप कितने लड़की को बर्बाद कीजिएगा, हमको ये बताइए।
लेकिन अमर आजाद जिस प्रकार से बोल रहे हैं कि हम दलित जो हैं वो कमजोर होते हैं, समाज का कमजोर तबका है, हमें दबाने का प्रयास किया जा रहा है।
क्या दलित कहीं से भी ऐसा, अब ऐसा कुछ भी नहीं है, अब ऐसा कुछ भी नहीं है। वो लोग भी हॉस्टल में रहते हैं, सेम आज़ादी से जीते हैं, सबके लिए सब चीज़ बराबर है, ऐसा कुछ नहीं है। और वो दलित बोल बोल के पूरे bihar के दलित को वो बदनाम कर रहे हैं। वो दलित के क्या एक व्यक्ति की बात है, ये दलित और यादव कहाँ से आ जाती है, ये बताइए।
नहीं लगता आपको कि जाति का रंग दिया गया, जाति का रंग?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। हम किसी जाति व्यक्तिगत की बात हम नहीं कर रहे हैं, हम कुछ नहीं। एक लड़की है, लड़की को छेड़ा है, तुमको सजा होगा, सीधा बात बोल रहे हैं, तुमको सजा होनी चाहिए। पूरे bihar के लोग अगर ये मेरे माध्यम से देख रहे हैं तो हम सीधा आपसे बोल रहे हैं कि आप अगर अपनी बहन बेटी को रक्षा नहीं कर सकते हैं तो भाई क्यों, सीधा बोल रहे हैं।
लेकिन हमने इस चीज को भी उठाया है, ऐसा नहीं कि वो वीडियो पुराना है। जिस प्रकार से अमर आजाद का जो वीडियो मान ले, नहीं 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 नहीं
दूध के धुले ये लोग नहीं है, सीधा समझ रहे हैं, दूध के धुले ये लोग नहीं है।
नहीं नहीं, सुन लीजिए पहले।
इनके भाई का फोटो वीडियो देखे हैं आप? लड़की के जो भाई है, उसके पिता है, उसका वीडियो और फोटो देखे हैं, किस तरह से मारा है, हॉस्टल में ले जाके सर फाड़ दिया है, पैर फाड़ दिया, ये फाड़ दिया, वो फाड़ दिया।
नहीं, यही तो मामला हम उठाना चाहे, ऐसा नहीं है कि किसी के कारण।
क्यों आप एक तरफा सुनिएगा, ये दलित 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 हरिजन एक्ट, ये क्या होता है जी? आपको सपोर्ट नहीं किया है क्या? आप जाति में जो बांट रहे हैं, ये चिराग पासवान जी आए जातिवाद करके चले गए, वो क्या जताना चाह रहे हैं? यहाँ कोई जातिवाद नहीं है, यहाँ कोई कुछ भी नहीं है। एक लड़की का मामला है, कल होके उसको छेड़ा है, परसों होके किसी और को छेड़ेगा, तो ये मन बढ़ाने वाली बात है।
लेकिन अमर आजाद से हमने बात की थी और उनसे दो सवाल जरूर किया था मैंने, कारगिल चौक पे ही किया था कि ये जो छेड़खानी का मामला है और जिस प्रकार से जो हरकत की गई है, तो सीधे तौर पे अमर आजाद ने कहा कि जो भी घटनाक्रम हुई है ऐसा कोई बात नहीं है, लड़की को सुन लीजिए पहले आप, लड़की को फ्रंट पे करके मामले को गुमराह किया जा रहा है, पहला सवाल।
अच्छा, ऐसे दिमाग से गोली मार देगा?
और दूसरा सवाल हमने अमर आजाद से किया कि आपका एक वीडियो जो वायरल हो रहा है और जिस प्रकार से आप अपने आप को कमजोर बताते हैं, दलित बताते हैं, लेकिन जो कारनामा पहले तो उन्होंने कहा कि ये वीडियो फर्जी है, कई साल पुराना है। फिर उन्होंने कहा कि कोई देखना गुनाह है क्या, हम किसी का बलात्कार कर दिया क्या? तो आपको नहीं लगता है कि उनके बयानों में विरोधाभास है? और जो वीडियो वायरल होता है, ये हरकत और ये जो तरीका है और ये जो मुखौटा है उनका, ये सीधे तौर पे जाहिर होता है।
देखिए, उनको राजनीति चेहरा चमकाना है, उसको राजनीति का कोई मुद्दा मिल ही नहीं रहा है, तो उसको क्या करना है, उसको राजनीति करना है। वो अपना राजनीति कर रहे हैं, लेकिन हम लोग को कोई राजनीति नहीं करना है, कोई चेहरा नहीं चमकाना है, कोई राजनीति पार्टी का सपोर्ट नहीं लेना है।
गलत करने वाले का साथ दे रहे हैं ना वो।
जो गलत बिल्कुल वो दे रहे हैं ना, वो छुपा रहे हैं अपनी करतूतों के, लेकिन करतूत पूरा bihar देख रहा है। उन लोगों का, कुछ लोगों की हम बात कर रहे हैं जो अंबेडकर छात्रावास का नाम खराब कर रहे हैं, कुछ लोग और भी बच्चे वहाँ पे पढ़ने वाले हैं जिनका भविष्य वो लोग खराब कर रहे हैं। सही बात बोल रहे हैं। अमर आजाद जी में थोड़ा भी नैतिकता होती तो इस सब मामला को रफा दफा शांत कर देते, क्योंकि उन्होंने लड़की छेड़ने का काम किया है। आप ये बता रहे हैं कि हमने लड़की नहीं छेड़ा है, हमको प्रूफ चाहिए। भाई कौन सा प्रूफ चाहिए आपको? एक लड़की सामने आके बोल रही है, ये एक पिता, एक बात बताइए, वो बोल रहा है कि अपनी बेटी को आगे कर रहा है। कोई पिता अगर ये नहीं चाहेंगे कि मेरी बेटी के बारे में कोई इस तरह का बात करे।
एक बयान और उन्होंने दिया था कि ये जो मामला है इसका सीसीटीवी जांच कर लिया जाए, अगर दोषी होगा तो उन पर कार्रवाई किया जाए, लेकिन ऐसा घटना हुआ नहीं है। चारों तरफ
जांच हो ना, हम चाहते हैं जांच हो, जांच का विषय है, जांच के हो जाए, जांच करवाए ना, जांच करवाए, दूध का दूध पानी का पानी होगा। ये लोग पागल है क्या? आप लोग को ये फैमिली वाले आपको पागल दिखते हैं जो बंदूक लेके रोड पे निकल जाएगी? इन लोगों को कोई काम धंधा है नहीं। जो अमर आजाद से बहुत बड़ा दुश्मनी है, अमर आजाद बहुत बड़ा तोप है, जो उसको गोली मारने चले जाएंगे। काहे नहीं लग गया अमर आजाद को गोली, काहे नहीं लग गया मंटू को गोली, काहे नहीं लगा मेन मेन को? ये लोग कहाँ भाग गया?
मंटू का एक ऑडियो भी वायरल हुआ है,
नहीं नहीं, ये लोग कहाँ छुप गया था? गोली मारना था, लड़ाई उन लोगों से है तो उन लोगों को नहीं लगना चाहिए, बेकसूर को कैसे लग गया गोली? इसका मतलब तुम लोग साजिश की तरह ये लोग करवा रहे हो अपना चेहरा चमकाने के लिए। कुछ भी, कुछ भी।
नहीं लगता राजनीति होने लगा ये।
पूरे bihar में ये लोग हमेशा से एक बैनर पे सिर्फ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, धरातल पे ऐसा कुछ भी नहीं। आज बेटी की बात आ रही है, क्या ये लोग ये चाहते हैं कि बेटी का बलात्कार हो जाए, बेटी मर जाए, फिर अमर आजाद कैंडल लेके कारगिल पर चौक पे जाएंगे कारगिल मार्च करने के लिए? ये चाहते हैं? बताइए। ये राजनीति सेकने के लिए बेटी पे कितना राजनीति कीजिएगा, आप बता दीजिए हमको। आपने बेटी को छेड़ने का काम किया है और पूरा bihar इस वीडियो को देखिएगा। और एक बात बता दीजिए, आप अपनी बहन को लेके या आपकी बहन बेटी को कोई छेड़ता है तो आप चुप रहिएगा या कुछ कीजिएगा? हमको इतना जवाब चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, बस इतना ही जवाब चाहिए।
देखिए सीधे तौर पे प्रिया राज थी और सीधे तौर पे कहा है कि जो छात्रावास के रहने वाले जो कुछ छात्र हैं, जिस प्रकार से घटना को अंजाम दिया वो काफी दुखद है। और ये पूरी घटना थाने से चंद कदम दूरी पे घटी थी। और सबसे बड़ा सवाल है कि इस पूरे मामले को लेके अमर आजाद ने सीधे तौर पे आरोप लगाया कि मामला गुमराह किया जा रहा है, लड़की मामले को दबाने के लिए लड़की को फ्रंट पे रखा गया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि अमर आजाद जो तमाम दावे और वादे कर रहे हैं, मामले की निष्पक्ष जांच करने की बात कर रहे हैं, लेकिन अमर आजाद भी दूध के धुले हुए नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार से वीडियो वायरल हुआ और जिस वीडियो में अमर आजाद बाहर बालाओं के साथ मस्ती करते दिख रहे हैं, भले ही ये कई साल पुराना वीडियो, लेकिन अमर आजाद के करनी और कथनी में जरूर अंतर है।